हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, किसी भी विषय को याद करने में आपको प्रॉब्लम हो रहा है और वह विषय आपको आसानी से याद नहीं हो रहा है, तो इस वीडियो को देखने के बाद उस विषय को याद करने में आपको बहुत ज़्यादा मन लगेगा और पढ़ने में भी साथ में आपका मन लगेगा। फ्रेंड्स, बहुत से स्टूडेंट होते हैं जो किसी भी विषय को आपको आसानी से याद नहीं होता है, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद वो आपका जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा। फ्रेंड्स, आपको क्या करना है कि किसी भी विषय को जल्दी याद करने का आपको ट्रिक बताएंगे कि आप किसी भी विषय को कैसे याद कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको सिर्फ क्या करना है कि जितने भी आपको पॉइंट बताने वाले उन पॉइंटों को आप ध्यान से देखिए और उसे फॉलो भी कीजिएगा। फ्रेंड्स देखिए, आपको सिर्फ जो है आठ पॉइंट बताएंगे। ये आठ पॉइंट आप यदि जान लेते हैं तो आपको किसी भी विषय को याद करने में किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होगा। देखिए फ्रेंड्स, पहले नंबर पर आपको क्या करना है कि इस ट्रिक को सीखने के लिए आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। आप बीच में वीडियो छोड़ के चले जाएंगे तो आपको ये ट्रिक समझ में नहीं आएगा। देखिए, पहला पॉइंट क्या है कि दो चीज़ों को रिलेटेड करके याद रखें। देखिए फ्रेंड्स, किसी भी विषय को पढ़ रहे हैं तो उसको आप एक दूसरे से रिलेटेड करके पढ़ना चाहिए। देखिए, रिलेटेड करने का मतलब क्या होता है कि जैसे आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय याद रख रहे हैं और जयशंकर प्रसाद का जीवन परिचय याद रखेंगे तो आप कैसे रिलेटेड करेंगे। देखिए, आपको रिलेटेड करने का तरीका बताते हैं। देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जब जीवन परिचय याद रखेंगे तो उसमें जन्म स्थान, मृत्यु, उनकी रचनाएं याद करेंगे ना, इस प्रकार से। तो आप क्या कीजिएगा, बगल में जयशंकर प्रसाद का भी लिख लीजिएगा। जब पहले आप आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय आप याद कीजिए, जब जयशंकर प्रसाद का आप जीवन परिचय याद करने लगिएगा तो आप क्या कीजिए, जब इनका जन्म याद कीजिएगा अट्ठारह सौ नवासी में हुआ था, इसी प्रकार से तुरंत उसी समय आपको दिमाग में रिलेटेड करना पड़ेगा कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म कब हुआ था, तो अट्ठारह सौ चौरासी। दोनों के एक दूसरे से रिलेटेड करके याद रखेंगे तो कभी भी आप बोर्ड के एग्जाम में मिस्टेक नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह जन्म स्थान याद रखिए तो दोनों का एक दूसरे से पढ़िए, साथ में पढ़िए। पहले जन्म स्थान मान लीजिए इनका पढ़ रहे हैं तो साथ में उस समय याद कीजिए कि जयशंकर प्रसाद का जन्म स्थान कहाँ हुआ था। जन्म जैसे आचार्य राम आचार्य रामचंद्र शुक्ल की मृत्यु याद कर रहे हैं तो उस समय तुरंत आप दिमाग में दोहराइए कि जयशंकर प्रसाद की मृत्यु कब हुई थी। तो जब एक दूसरे से रिलेटेड करके एक बार याद कर लेंगे तो कभी आप ज़िंदगी में इस पॉइंट को भूल नहीं सकते हैं और हमेशा आप बोर्ड के एग्जाम में सही लिख के आएंगे, ठीक है। देखिए, ये पॉइंट यदि आपको समझ में आ गया, ठीक है, रिलेटेड कैसे करना है, तो चलिए अगले पॉइंट पे बात करते हैं। देखिए, अगला पॉइंट क्या है, विषय को कविता और गाने के तरह याद करें। जैसे कोई फार्मूला हो गया या कोई पॉइंट ऐसा है जो इम्पोर्टेंट है तो उसे अपने तरह से एक कविता या गाने के रूप में उसे चेंज कर लीजिए। देखिए एग्जाम्पल के तौर पे समझाते हैं कि इसको कैसे याद करना है। जैसे इंद्रधनुष में आपको टोटल पता है सात रंग है, ये सात रंग आपको क्रम से नहीं याद हो रहा है तो इसको कविता के माध्यम से याद रखिए। देखिए आपकी किताब में दिया है ये कि बैजा नी पीनाला, बैजा नी पीनाला एक दो बार बोलेंगे और कविता के माध्यम से इसे याद रखेंगे तो आपको ये कभी भी ज़िंदगी में कभी भी नहीं भूलेंगे, एक बार याद कर लेंगे तो। देखिए यहाँ से अब जैसे लिखे इसी तरह से लिख लिख के याद कीजिएगा। देखिए बै मतलब होता है बैगनी, जा मतलब होता है जामुनी, नी मतलब होता है नीला, ह मतलब होता है हरा, और पी मतलब होता है पीला, ना मतलब होता है नारंगी और ला मतलब होता है लाल। इस प्रकार से यदि आप याद रखते हैं कविता और गाने की तरह यदि उसको बना लेंगे अपने शब्दों में तो उसे याद रखेंगे तो कभी भी ज़िंदगी में एक बार याद कर लेंगे तो कभी भूलेंगे नहीं। आपको क्या करना है कि किसी भी विषय को जो आपको कठिन लग रहा है तो उसके शब्दों को आप कविता या गाने के रूप में चेंज कर लीजिए, चेंज करने के बाद उसे याद रखिए, ठीक है। अब देखिए अगला पॉइंट क्या है आपका, सबसे इंपॉर्टेंट देखिए पॉइंट है। आपको कोई भी जो subject याद नहीं हो रहा है, जिस subject में आपका मन नहीं लग रहा है, तो उसमें क्या करना है कि उस subject को आप क्या कीजिए, लिख कर याद करने का प्रयास कीजिए। यदि आप लिख कर प्रयास करते हैं तो यदि आप लिखते हैं तो लिखते समय ही आपको वो पॉइंट बहुत अच्छी तरह से याद हो जाएगा। तो इस पॉइंट पर ध्यान दीजिएगा कि लिख कर याद करने का प्रयास कीजिएगा। अगला पॉइंट है कि आपको देखिए रात को समय क्या होता है कि जब किसी विषय को पढ़ते हैं तो आपको नींद लगने लगता है ना, नींद लगता है तो उस समय क्या कीजिए कि आप ज़ोर ज़ोर से बोल कर पढ़ने का प्रयास कीजिए। जैसे आपको जैसे बैजा बैजानी आ पी नाला याद करना है तो उसको जैसे आप मन में मत पढ़िए, उसको पढ़िए बैजानी आ पी नाला, बैजानी आ पी नाला पढ़ेंगे ना तो आपको पढ़ने में तो आपका नींद नहीं लगेगा और वो बहुत पढ़ने में आपको रोचक लगेगा। इसलिए कि जब आप पढ़ेंगे ना तो उसी का आवाज़ जो होगा आपके दिमाग में घूमेगा तो पढ़ने में बहुत मन लगेगा। तो तीसरा पॉइंट था कि लिख कर याद करें और ज़ोर ज़ोर से बोलकर याद करने का प्रयास करें। अगला पॉइंट देखिए, अब देखिए क्या करते हैं स्टूडेंट कि डेली पढ़ने का प्रयास करना चाहिए आपको। कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं कि एक दिन पढ़ेंगे, दो दिन पढ़ेंगे, फिर एक दिन गैप कर देंगे, फिर वो पढ़ेंगे, फिर वो गैप कर देंगे। तो इस तरह किसी भी विषय को पढ़ेंगे ना तो आप उस subject को याद नहीं कर सकते हैं, वो हमेशा दिमाग में उतर जाता है। तो आप क्या कीजिए, किसी भी विषय को पढ़ते हैं तो उसमें आप डेली पढ़ने का प्रयास कीजिए। आप यदि पंद्रह मिनट पढ़ते हैं एक विषय को तो डेली पंद्रह मिनट पढ़ने का प्रयास कीजिए। ये डेली बाय डेली पढ़ेंगे तो वो हमेशा आपके दिमाग में चलता रहता है, वो याद होता रहेगा। तो आप डेली पढ़ने का प्रयास कीजिए। इसके अलावा क्या है कि आप डेली जो जैसे गणित हो गया, विज्ञान हो गया, जो इसके सूत्र होते हैं ना, इसके सूत्र को आप क्या कीजिएगा, डेली बाय डेली लिखने का प्रयास कीजिए और साथ में जितने भी फार्मूला है उसे याद करने का भी साथ में आप प्रयास कीजिए। ये डेली आप फार्मूला को बार बार लिखते हैं, याद करते हैं तो वो आपको याद हो जाएगा।
इसके अलावा देखिए सूत्र याद करने का सबसे अच्छा तरीका जो होता है आपको बताते हैं फ्रेंड्स कि जो सबसे अच्छा तरीका जो सूत्र याद करने का उस पर आप जो होता है सवाल लगाइए। यदि आप उस पर दो तीन चार सवाल लगा लिए तो सवाल आपको अच्छे से याद हो जाएगा। जैसे देखिए, जैसे दो बिंदुओं के बीच की दूरी का फार्मूला होता है ना, x one minus x two का होल स्क्वायर होता है, फिर इसके अलावा y one minus y two का होल स्क्वायर होता है, ठीक है। ये मान लीजिए आप याद कर रहे हैं, बार बार भूल जा रहे हैं, तो इस पर क्या कीजिए कि आप दो तीन सवाल लगा लीजिए, दो बिंदु के बीच की दूरी वाले पे दो तीन सवाल लगा लीजिए, यह फार्मूला आपके दिमाग में एकदम छप जाएगा, ठीक है। तो आपको डेली बाय डेली सूत्र याद करना है, उसके साथ में उस पर आप अधिक से अधिक सवाल लगाने का प्रयास कीजिए, आप कभी भी सूत्र को भूलेंगे नहीं। अब इसके अलावा अगला सातवां पॉइंट देखिए कि रोज़ रिवीजन, यानी जितने भी subject आप पढ़ते हैं तो उसका रिवीजन करने का प्रयास कीजिए। आप क्या कीजिए कि रिवीजन के लिए एक घंटा समय दीजिए, जितना विषय पढ़े हैं डेली बाय डेली। मान लीजिए दिन भर आपने पढ़ाई किया, पढ़ने के बाद आप शाम को सोने से पहले सोने से पहले आप क्या कीजिए कि जितने भी subject है उसका एक बार रिकॉल कीजिए, यानी कि आप देखिए कितना आपको याद है, कितना भूल रहे हैं। जो भूल रहे हैं उसको एक बार एक सरसरी निगाहों से उसको देख लिया कीजिए। तो डेली बाय डेली देखिए हर subject को रिवीजन करना आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और रामबाण साबित होता है। रिवीजन देखिए सब subject का रिवीजन आप जरूर किया कीजिए। देखिए कोई भी स्टूडेंट ऐसा नहीं है कि जो वो भूलता नहीं है, लेकिन कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं कि जो बार बार रिवीजन करते हैं, जिससे उनको वो subject बहुत अच्छे से याद हो जाता है, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला पॉइंट है कि जल्दी याद रखने के लिए अच्छा स्वास्थ्य होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यानी कि आप जब स्वस्थ रहेंगे तभी आपका पढ़ा पढ़ने में मन लगेगा और तभी आप उस पर अच्छे से पढ़ सकते हैं। देखिए जैसे आपको बुखार हो गया तो आप देखेंगे किसी विषय को पढ़ेंगे तो आप पढ़ नहीं सकते ना, उसमें मन ही नहीं लगेगा आपको, तो पढ़ेंगे क्या। तो पहले नंबर आपको देखिए ध्यान देना है कि आप पहले स्वस्थ रहिए, स्वस्थ रहते हुए आप पढ़ाई कीजिए, जितनी आपकी क्षमता है उसके अकॉर्डिंग आप पढ़ाई कीजिए। ऐसा मत कीजिए कि किसी का क्षमता है दो घंटा पढ़ने का, वह चार घंटा पढ़ने का प्रयास करेंगे, तो ऐसा करेंगे तो आप अस्वस्थ हो जाएंगे और सब मेहनत बेकार चला जाएगा, ठीक है। तो जितने भी पॉइंट आपको आठ पॉइंट बताए हैं उन पॉइंटों को आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा। देखिए एक बार रिकॉल करा देते हैं आपको क्या करना है। देखिए एक बार ध्यान दीजिएगा। पहला आपको करना है कि चीज़ों को एक दूसरे से रिलेटेड करके जैसे बताएं उसको पढ़िएगा। फिर इसके बाद आपको क्या करना है ध्यान दीजिएगा। फिर इसके बाद देखिए दूसरा पॉइंट है कि कविता और गाने के माध्यम से आप किसी भी विषय को पढ़िएगा, जैसे आपको बताया है इस पॉइंट को ध्यान दीजिएगा। फिर इसके अलावा आपको क्या ध्यान देना है कि लिख कर और याद कर कर और ज़ोर ज़ोर से बोल कर पढ़ना है। फिर इसके साथ में आप क्या कीजिएगा कि डेली पढ़ने का प्रयास कीजिए और डेली सूत्रों का रिवीजन कीजिए, रोज़ रिवीजन करना है आपको, ठीक है। और स्वस्थ रहना आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो जितने भी पॉइंट बताएं इनको ध्यान देकर ही पढ़िए। आपको देखिए हंड्रेड परसेंट गारंटी देते हैं, आप एक हफ्ता इसको अपनाइए, जितने रूल बताए हैं आपको सभी विषय में मन भी लग जाएगा और पढ़ने में बहुत रुचि आएगा आपको, ठीक है।
तो फ्रेंड्स, आपको इसी प्रकार से प्रत्येक daily by daily video upload करेंगे, आप उसको देखते रहिए। और यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।